JTC Holidays प्रस्तुत करता है Phuket Virtual Tour. शॉपिंग प्रेमियों और फैशन परस्तों के लिए आदर्श, पातोंग बीच अपने शॉपिंग सेंटर और स्टॉलों के लिए जाना जाता है। करोन बीच से एक छोटी ड्राइव की दूरी पर स्थित, यह स्थान अपने नर्म रेतीले खाड़ियों और क्रिस्टल साफ पानी से मंत्रमुग्ध कर देता है। बैठी हुई मराविजा बुद्ध प्रतिमा फुकेत में सबसे लोकप्रिय दर्शनीय स्थलों में से एक है और देश में सबसे प्रतिष्ठित स्थल है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रसिद्ध आर्ट गैलरी फुकेत के कुछ पर्यटन स्थलों में से एक है जहां आप अपनी कल्पना को उजागर कर सकते हैं। बारह एकड़ भूमि में फैला फुकेत बर्ड पार्क प्रकृति प्रेमियों और वन्यजीव उत्साही लोगों के बीच फुकेत में सबसे प्रसिद्ध पर्यटन स्थलों में से एक है। फुकेत में सबसे आकर्षक दर्शनीय स्थलों में से एक के रूप में उभरता हुआ हनुमान वर्ल्ड थाईलैंड का नवीनतम इको एडवेंचर पार्क है। फुकेत में 60 एकड़ का सांस्कृतिक फैंटेसी थीम पार्क प्रमुख आकर्षणों में से एक है। फुकेत का पुराना शहर एक ऐतिहासिक रूप से समृद्ध प्रांतीय राजधानी है जहां आपको सुंदर मंदिर, राजसी मंदिर और उनकी मूल वास्तुकला के साथ संरक्षित नाजुक दुकानें मिलेंगी। नौसिखियों के साथ साथ अनुभवी विशेषज्ञों के बीच प्रसिद्ध सर्फ हाउस शहर में सभी प्रकार के सफ़र का घर है। फुकेत पटोंग स्टेडियम में सबसे लोकप्रिय पर्यटन स्थलों में से एक में प्रसिद्ध माई थाई लाइव किकबॉक्सिंग मैचों का आनंद लें। सिरिनट नेशनल पार्क अपने सफ़ेद रेत समुद्र तटों और समुद्र तट पर कम उतरने वाले विमानों की दृष्टि के लिए जाने के लिए सबसे प्रसिद्ध फुकेत स्थान है। यह स्थान मुख्य रूप से स्वर्ण बुद्ध के आधे दफन मंदिर को देखने के लिए जाता है। केवल बुद्ध का सिर और कंधा दिखाई दे रहा है और प्रतिमा की खुदाई संभव नहीं है। जिपलाइनिंग फुकेत में सबसे प्रसिद्ध आकर्षणों में से एक है और इस एड्रेनालाइन रिलीजिंग एडवेंचर स्पोर्ट का आनंद लेने के लिए सबसे अच्छी जगह जंगल एक्सट्रीम एडवेंचर पार्क है। फुकेत समुद्र तटों की सूची में एक अदूषित और दूसरा सबसे लंबा बंगताओ समुद्र तट एक लग्जरी वापसी के लिए सबसे अच्छी जगह है। फुकेत के सभी आकर्षणों में से जंगल अभयारण्य सबसे मज़ेदार है। थाईलैंड के राष्ट्रीय पशु का आवास, यह स्थान आपको सुंदर राजसी जानवरों से उनके प्राकृतिक आवास में जुड़ने का अवसर प्रदान करता है। यह फुकेत के चार द्वीपों में सबसे पुराने मंदिरों में से एक माना जाता है।
ता रुआ का मंदिर फुकेत का सबसे चमकीला और सबसे बड़ा मंदिर है। बरसात के मौसम में बांग पे जलप्रपात एक लोकप्रिय पिकनिक और तैराकी स्थल है। पर्यटक और स्थानीय लोग ठंडे पानी, छाया और असामान्य परिवेश का आनंद लेने आते हैं। अंडमान सागर के शानदार दृश्यों का आनंद लेते हुए अपने दिमाग को फिर से जीवंत करें और अपने शरीर को आरामदेह मालिश से भर दें। फुकेत की चालोंग खाड़ी में वॉट चालोंग ऐतिहासिक फुकेत स्थानों में से एक है, जो सदियों पुराने बौद्ध मंदिरों के लिए जाना जाता है। यह एक गुप्त समुद्र तट का अनुभव करता है क्योंकि यह एक खड़ी किनारे वाले खांचे में बंधा हुआ है जो ताड़ की हथेलियों से घिरा हुआ है और बड़े पैमाने पर पत्थरों से अटा पड़ा है। जब फुकेत में दर्शनीय स्थलों की बात आती है तो माई खाओ बीच में स्थित स्प्लैश जंगल वाटर पार्क दक्षिणी थाईलैंड में एक अपरिहार्य गंतव्य है। यदि आप फुकेत में पर्यटन स्थलों की तलाश कर रहे हैं तो सुनिश्चित करें कि आप स्थानीय डॉल्फिनरियम की यात्रा करें जहां आप समुद्री जानवरों के नज़दीकी दृश्य प्राप्त कर सकते हैं। फुकेत चिड़ियाघर की यात्रा करें और इस शानदार विविध प्रकार के चिड़ियाघर की सराहना करें। फुकेत एक्वेरियम की यात्रा के साथ पानी के भीतर रहने वाली उष्णकटिबंधीय सुंदरता की दुनिया में गोता लगाएं। जब आप फुकेत में हों तो राजसी बाघों की संगति में घूमते हुए एक आकर्षक यात्रा के लिए तैयार हो जाइए। करोन व्यू पॉइंट फुकेत के सबसे लोकप्रिय दृष्टिकोणों में से एक है और फुकेत में उल्लेखनीय पर्यटक आकर्षण है। उत्तर में पातोंग और दक्षिण में काटा के बीच स्थित तीसरा सबसे लंबा समुद्र तट, करोन बीच फुकेत के सबसे लोकप्रिय समुद्र तटों में से एक है। सफ़ेद रेत और क्रिस्टल साफ पानी के विस्तार के साथ एक सुंदर समुद्र तट, नई हन बीच आपकी आत्मा और आत्मा को पुनर्जीवित करने और रिचार्ज करने के लिए एक शांतिपूर्ण निवास स्थान है। सफ़ेद रेत और क्रिस्टल साफ पानी के विस्तार के साथ एक सुंदर समुद्र तट, नई हन बीच आपकी आत्मा और आत्मा को पुनर्जीवित करने और रिचार्ज करने के लिए एक शांतिपूर्ण निवास स्थान है। फुकेत में दर्शनीय स्थलों की कोई कमी नहीं है, लेकिन थाईलैंड के समृद्ध सांस्कृतिक इतिहास को जानने के लिए आपको सियाम निर्मित शो देखना चाहिए। रवाई गांव थाईलैंड के दक्षिण पूर्वी तट पर स्थित है और अपनी लंबी पूंछ वाली नावों, समुद्री भोजन रेस्तरां और समुद्री जिप्सी मछली बाजार के लिए बहुत प्रसिद्ध है।
बांग्ला रोड यह फुकेत की नाइट लाइफ के लिए जीवन रेखा है, जहां भीड़ आकर्षक क्लबों और बारों, युवा लड़कियों द्वारा प्रस्तुत किए गए हैं। 1974 की प्रसिद्ध जेम्स बॉन्ड फिल्म में एक विशेषता के साथ प्रसिद्धि के लिए शूट किया गया, यह द्वीप फुकेत में घूमने के लिए सबसे शांत स्थानों में से एक है। फुकेत के सभी पर्यटन स्थलों में से सिमिलन द्वीप सबसे मज़ेदार हैं, खासकर यदि आप प्रकृति की खोज करना पसंद करते हैं। फुकेत में प्रमुख आकर्षणों में से एक प्रसिद्ध फीफी द्वीप है, जहां आप पूरी रात जीवंत डिस्को और थम्पिंग संगीत का आनंद ले सकते हैं। अपने बेदाग सफ़ेद रेतीले समुद्र तटों, राजसी पहाड़ों और शांतिपूर्ण वातावरण के कारण राया द्वीप को फुकेत में घूमने के लिए सबसे खूबसूरत जगह माना जाता है। जब आप फुकेत में हों तो खाई द्वीप की शांति में लिपटे अपने प्रियजनों के साथ एक शांत दिन का आनंद लेने के लिए शहर के शोर और यातायात से बचें। फुकेत के सभी पर्यटन स्थलों में से फोंग नगा प्राकृतिक सुंदरता और मंत्रमुग्ध कर देने वाले पैनोरमा के मामले में सबसे अमीर है। प्रोमथेप केप फुकेत में फुकेत के सबसे अधिक फोटो खिंचवाने वाले पर्यटक आकर्षणों में से एक है। माया बे, हैट नोफ्राट तारा, म्यूको फीफी नेचर रिजर्व का हिस्सा है, यहाँ तक कि उष्णकटिबंधीय स्वर्ग के लिए हॉलीवुड के मानदंडों को भी पूरा करता है। बनाना बीच समुद्र तटों के मामले में फुकेत के सबसे चकाचौंध भरे गहनों में से एक है और इसमें एक गुप्त समुद्र तट का आभास होता है। पातोंग से कुछ ही किलोमीटर की दूरी पर त्रि ट्रांग बीच शांत का एक अद्भुत आश्रय स्थल है। फ्रिम्पथेप केव में सूर्यास्त को देखते हुए अपने जीवन के कुछ सबसे शांत क्षणों को कैप्चर करने के लिए अपने कैमरे लाएं। स्थानीय लोगों द्वारा इस स्थान को वॉट लिपोन के नाम से जाना जाता है। मुख्य भवन के शीर्ष पर स्थित शयन बुद्ध यहाँ का प्रमुख आकर्षण है। जुई तुई श्राइन यह एक लोकप्रिय चीनी मंदिर है, जिसे यहाँ सभी नए लोगों के लिए अवश्य देखना चाहिए। मैदान में मंदिर की तस्वीरें प्रदर्शित हैं जो 1911 की हैं। मंकी हिल, जिसे तोह से हिल के नाम से भी जाना जाता है, पर जाकर फुकेत शहर के सबसे अविश्वसनीय दृश्यों का साक्षी बने। JTC Holidays Private Limited, Rajkot. Contact nine six eight seven eight nine five thousand या नौ दो दो सात छः शून्य शून्य आठ नौ शून्य।